क्या आप भी बात बात पर डॉक्टर के पास भागते हैं? तो घर बैठे बीमारी भगाएं। खांसी में आधा चम्मच काली मिर्च का चूर्ण शहद से चाटे। जलने पर दाना मेथी को पीसकर लेप करें। मुंह में छाले हो तो जायफल के काढ़े से गरारे करें। घाव होने पर हल्दी को तेल में गर्म कर लगाएं। धूम्रपान की आदत छुड़ाने में सौंफ को घी में सेक कर खाएं। उल्टी होने पर लौंग को पानी में उबालकर पिएं। जलवायु परिवर्तन होने पर काली मिर्च घी में तलकर या सब्जी में पकाकर खाएं। बिस्तर में पेशाब करने पर एक ग्राम अजवाइन सोते समय पानी से लें। पेट दर्द होने पर अजवाइन में थोड़ा नमक मिलाकर पिएं। मोच आने पर गर्म पानी में नमक मिलाकर पिएं। पुराने बुखार में जीरा में गुड़ मिलाकर खाएं। तोतलापन में दालचीनी को चबाने पर फर्क पड़ेगा। मूत्र में जलन होना, छोटी इलायची का चूर्ण बनाकर पानी से लें। पित्त उछले तब हींग को घी में मिलाकर लगाएं। जोड़ों के दर्द में अदरक का रस गुनगुना कर लगाएं। हिचकी रोग में अदरक की डली चूसनी चाहिए। निमोनिया में हींग पानी में घोलकर पिएं। कब्ज होने पर हरड़ खाएं व ऊपर से दूध पिएं। मिट्टी खाने की आदत में अजवाइन का चूर्ण रात को लें। माता निकलने पर सवा चम्मच लौंग के चूर्ण को शहद के साथ दें। चक्कर आने पर सौंफ में चीनी मिलाकर सेवन करें। दस्त होने पर सौंठ को पीस कर पानी के साथ लें। इस वीडियो को सेव कर ले, नहीं तो भूल जाएंगे, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।